हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो आज आप सभी के लिए थर्टी डेज बचे हैं आपके एग्जाम के, तो थर्टी डेज के अकॉर्डिंग हमें क्या पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए, उसके लिए मैं एक प्लान लेके आया हूँ। तो उसी के अकॉर्डिंग हम स्टडी करेंगे तो डेफिनेटली बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे हमारे। तो एक बार चलिए देखते हैं कि थर्टी डेज के अकॉर्डिंग हमें किस तरीके से प्रिपेयर करना चाहिए corporate accounting में। तो सर हमारे corporate accounting की अगर हम बात करें तो corporate account में बात कर रहा हूँ आपका b.com honours का। ये मैं सिर्फ और सिर्फ बात कर रहा हूँ b.com honours का। यहाँ पे मैंने काफ़ी बच्चों से, जो भी बच्चे मेरे पास ऑफलाइन बैचेस में आते हैं या फिर यूट्यूब पे भी कुछ बच्चों के कमेंट्स आए या जो मेरे से ऑनलाइन एप्लीकेशन में पढ़ते हैं उनके भी काफ़ी कमेंट आए कि सर हमने अभी सीए का एग्ज़ाम दिया है, सर हमने सीएस का एग्ज़ाम दिया है, या सर हमने सीएमए के एग्ज़ाम दिए हैं। तो उस टाइम पे तो हम पढ़ाई जो कर रहे थे वो इन सब्जेक्ट की कर रहे थे, हमने b.com honours ले रखा है, अब एग्ज़ाम भी आ गए हैं एक महीने में, तो एक महीने में हम कैसे प्रिपेयर करें अपने आप को, कैसे पूरी प्रिपरेशन करें सो that कि हम अच्छे से एग्ज़ाम दे पाए। तो उसके लिए भी एक क्या करना चाहिए हम बात करेंगे। दूसरा, कुछ एक स्टूडेंट ने स्टडी मान लेते हैं स्टार्ट ही नहीं किया, स्टडी जो है कुछ एक स्टूडेंट ने स्टार्ट नहीं किया था अभी तक, तो सर वो क्या करेंगे जिन्होंने स्टडी स्टार्ट नहीं करा। अब इसके साथ साथ ये जो वीडियो देख रहे हैं बच्चे, वो दो किस्म के बच्चे हो सकते हैं, जिनका ट्वेल्थ में अकाउंट्स अच्छा था और एक वो होंगे जिनके ट्वेल्थ में अकाउंट्स इतना अच्छा नहीं था। उन सभी को मद्देनजर रखते हुए तीस दिन में आपका पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से कंप्लीट हो सकता है, बिलीव करना खुद पे। और काफ़ी बच्चे कह रहे हैं कि सर हम लग रहा है हमें कि हमारा थर्टी डेज में ना हो नहीं पाएगा, तो मैंने उन बच्चों के लिए ये प्लान लेके आया हूँ। और वो सोच रहे थे कि हम नेक्स्ट फोर्थ सेमेस्टर में एग्जाम दे दें इसका। ये गलती बिल्कुल नहीं करना, आपके पास वन मंथ है, वन मंथ में तो आप आग लगा दोगे, बिलीव करना उस चीज़ को। तो कैसे कैसे पढ़ना है, क्या क्या टॉपिक है, क्या क्या सब्जेक्ट्स है, वो देख लेते हैं। तो सर मैं सब्जेक्ट्स की बात करूं तो हमारे corporate account आपके सामने है। corporate account में क्या क्या चीज़ें हैं, एक बार मैं वो सारे टॉपिक्स को भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूं कि क्या क्या टॉपिक रहने वाला है हमारा corporate account में। तो सर ये हमारा है corporate account का टोटल सिनेरियो। तो corporate account के अंदर क्या क्या टॉपिक कितने मार्क्स का है उन सभी को ध्यान में रखते हुए चलिए चलिए देखते हैं। यहां पे हम मुद्दे की बात करें और टू द पॉइंट बात करें हम, तो सबसे पहले देखिए आपका corporate account जो है ना वो कितने नंबर का आने वाला है, वो आने वाला है आपका 75 मार्क्स का। ये तो सभी बच्चों को पता होगा, मे भी हो सकता है कुछ बच्चे ऐसे हों जिनको पता ना हो, तो क्लियर कर दूं आपका एग्जाम 75 मार्क्स का आता है। उसके अंदर आपके एग्जाम के अंदर यूनिट डिवाइड कर दिए गए हैं। सर क्या क्या यूनिट डिवाइड किया गया है वो बता दीजिए। एक यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री, यूनिट फोर और यूनिट फाइव, पाँच यूनिट में है। सर हम आपके एग्जाम में सिर्फ पाँच क्वेश्चन ही आएँगे और में होगा ऑप्शन तो पाँच क्वेश्चन पाँच यूनिट, तो आप समझ गए होंगे हर क्वेश्चन में से यूनिट में से एक क्वेश्चन बनना तो पक्का है। कैसे कैसे क्वेश्चन आएगा वो सारी पैटर्न पे डिस्कस करेंगे। थोड़ी सी वीडियो हो सकता है चार पाँच मिनट की लंबी हो जाए, तो देखिए फायदा जरूर मिलेगा आपको। और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। आप सभी स्टूडेंट काफ़ी देखते हो चैनल को और टाइम टू टाइम पे क्वेरी भी पूछते हो, तो मैं क्वेरी कई बार रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ, तो अब आपका प्रॉपर क्वेरी का रिप्लाई भी होगा, उसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ें रहेगी। कैसे हम पहुँचेंगे अपने टारगेट पे उसकी भी हम बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करूँ तो एक तो हमारे पास शेयर कैपिटल है और एक हमारे पास डिबेंचर है। तो मैं अगर आपको बताऊँ एक बात, सर क्या बताएँगे मुद्दे की अगर मैं बात बताऊँ यहाँ पे, तो जो ये चैप्टर हमारा है शेयर कैपिटल और डिबेंचर, कहने को दो चैप्टर है, लेकिन आप इस बात को समझिएगा कि ये दो चैप्टर नहीं है। कैसे प्रिपेयर करना है, देखिए मैं इसकी बात कर रहा हूं, इसके अंदर चैप्टर होगा आपका शेयर कैपिटल का चैप्टर होगा, नंबर दो इसके अंदर बोनस होगा, नंबर थ्री इसमें बाय बैक होगा, बीबी लिख देते हैं, है ना। नंबर फोर और क्या होगा सर, इसमें राइट इशू होगा। नंबर फाइव, आप तो सर डरा रहे हो, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है। Number six issue of debenture है। Number seven redemption of debenture है, आर डी लिख दिया मैंने, ठीक है। ये सारे चैप्टर मैंने साइड में लिखे हैं। तो सर प्रिपेयर कैसे किया जाए? जो बच्चे सीए के थे उन्होंने बस शेयर कैपिटल पढ़ा है, बाकी शेयर तो उन्होंने देखे ही नहीं, डिबेंचर हल्का फुल्का देखा हुआ है। तो इसके अंदर कैसे किया जाए ना किया जाए, सबसे पहले ये चैप्टर में चैप्टर भी एक्सप्लेन कर देता हूं। सर मजे की बात देखो, फाइनल अकाउंट में पता है कितने चैप्टर हैं? ओनली फाइनल अकाउंट, दूसरा कुछ है ही नहीं, अलग चैप्टर। कैश फ्लो में सिर्फ कैश फ्लो है, एक ही चैप्टर है सर। इसके अंदर तीन चैप्टर है, देखो मैं एरो बना देता हूं, तीन चैप्टर कौन कौन से, एक चैप्टर ये है, एक चैप्टर ये है और थर्ड वन ये है लिक्विडेशन, ठीक है। और ये अपने आप में अलग चैप्टर है। तो अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पूछूँ, हर एक यूनिट में से एक क्वेश्चन आएगा, तो देखो इसके अंदर से एक क्वेश्चन आना पक्का है, इसके अंदर से एक क्वेश्चन आना पक्का है, सभी यूनिट में से आएगा भाई, सभी यूनिट में से आना तय है। तो इसमें से एक क्वेश्चन, इसमें से एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन इसमें से, यानी तीन चैप्टर में से पंद्रह नंबर का यहां से पूछा जाएगा, दस नंबर का यहां से पूछा जाएगा और पंद्रह नंबर का यहां से पूछा जाएगा, मतलब तीस चालीस नंबर, और पिछहत्तर में से चालीस नंबर तीन चैप्टर करके हम कर लेंगे कंप्लीट फिफ्टी परसेंट अबव, बिल्कुल हाँ। लेकिन सर ये चैप्टर भी थोड़े क्या है, लेंदी हैं, तो हमें प्लानिंग कैसे करना चाहिए, किस किस तरीके के, देखिए मेरे वीडियो को सभी तरीके के स्टूडेंट देखते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूं कि क्या क्या करना होगा। तो जी यहाँ पे अब दो तरीके के स्टूडेंट है सर, कौन से, जिन्होंने ट्वेल्थ में बहुत अच्छा स्ट्रांग था, ट्वेल्थ के अंदर तीन बुक्स थे आपके, रिसेंटली पास किया है, एक पार्टनरशिप हटा दीजिए, उससे कोई लेना देना नहीं है, एक का शेयर कैपिटल वाला, जो सॉरी रेशियो एनालिसिस या फाइनेंशियल एनालिसिस, उसको भी हटा दीजिए, कोई काम नहीं है। एक था हमारा, पता है कौन सा, कंपनी अकाउंट, जिसके अंदर शेयर्स वाले चैप्टर थे। तो जिस बच्चे का शेयर्स वाला पार्ट स्ट्रांग है, जिस बच्चे का, सबसे पहले फटाफट ये चैप्टर उठाए वो। सर इतने चैप्टर, अब देखिए सुनिए आप, इस चैप्टर को अभी अभी आपने जो ट्वेल्थ में किया था बिल्कुल सेम है, थोड़े से एडवांस एंट्री है। बोनस और बायबैक, भाई बड़ा चैप्टर नहीं है, बहुत छोटा सा चैप्टर है ये। आप अगर इन दोनों चैप्टर को करने के लिए बोले ना, बोनस और बायबैक, दो घंटे में खत्म, खत्म चैप्टर दो घंटे में, दो दो एंट्री ऐड होनी है इसमें बस, ठीक है। Right issue, sir right issue अगर शेयर कैपिटल कर लिया ना, तो मैंने वीडियो बना के डाली भी हो तो सेम ही लगता है, मैंने वीडियो में बोला भाई सेम है। तो ये तीन चैप्टर तो कहने को चैप्टर है, इंपॉर्टेंट है, दिमाग के ऊपर बर्डन जरूर डाल रहे हैं आपके बुक में, लेकिन ये एक दिन से ज्यादा का चैप्टर नहीं है। इसके बाद आ जाते हैं, यानी ये तीन चैप्टर जो है, अगर मैं बात करूं तो सर ये जो तीन चैप्टर है, आपका कहने का मतलब है कि इस तीन चैप्टर को हम जल्दी से जल्दी कवर कर सकते हैं। बिल्कुल हाँ, जो ये तीन चैप्टर है, ध्यान से सुनिएगा, ये तीन चैप्टर की बात कर रहा हूं, इन तीन चैप्टर को कवर करने में एक दिन, देखो पढ़ने की बात कर रहा हूं, देखो नहीं पढ़ने वाले की बात मैं करूं तो आप लगे रहोगे, करते रहोगे, फायदा कुछ नहीं मिलना, ठीक है ना। तो तीन चैप्टर एक दिन में चला जाएगा। इस चैप्टर में आप तीन से चार दिन लोगे, मान लेते हैं चार दिन लिए आपने। वन एक्स टू एक्स पे वीडियो देखिए, यूट्यूब पे भी सारी वीडियो डाली हुई है, एप्लीकेशन पे भी वीडियो डाली हुई है। एप्लीकेशन के अंदर बस मैंने क्या किया है, मैं लास्ट में बताऊंगा कि जो एप्लीकेशन पे मेरे से बच्चे पढ़ रहे हैं उसका क्या करना चाहिए, ठीक है। यूट्यूब पे सारी क्लासेस है, ये मत समझिए क्या कुछ डिफ्रेंशिएट है, भाई वहां पे लाइव क्लासेस होती है और आपकी लाइव क्लासेस मैं नहीं ले पाता, इस वजह से सिर्फ डिफ्रेंशिएट है। चलिए जी, चार एक पांच दिन निकल गए। और ये यूनिट देख रहे हो कितने नंबर का है सर? ये यूनिट तो मजेदार यूनिट है। और कितने नंबर का है ये यूनिट देखिए आप, ये यूनिट बीस नंबर का है। सर बहुत चैप्टर भी तो है, आपकी बात बिल्कुल सही है, बहुत सारे चैप्टर हैं। चलिए अब आ जाते हैं इस पे, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल बिल्कुल टाइम लेगा, इंपॉर्टेंट चैप्टर, और ये दोनों में आपको लगने हैं तीन दिन।
और प्रेफरेंस शेयर में लगने हैं दो दिन। तो टोटल करिए सर, टोटल करते हैं तो चार एक पाँच दो सात और तीन दस। मैं पढ़ने की बात कर रहा हूं अगेन, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर ऐसे कैसे हो जाएगा, आप तो ऐसे ही बोल रहे हो दस दिन में हो जाएंगे क्या इतने सारे चैप्टर। पढ़ने की बात कर रहा हूं, कम से कम तीन से चार घंटे निकालोगे बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करके जाओगे आप। तो ये दस दिन में आपके कंप्लीट हो जाएंगे। सर जिसका पार्ट ट्वेल्थ के अंदर बहुत अच्छा था शेयर कैपिटल वाला, उस चैप्टर को हाथ लगाए फटाफट दस दिन में इसको खत्म करें। अब बोलेंगे सर मेरा पार्ट ट्वेल्थ के अंदर इतना अच्छा था ही नहीं, उनके लिए मैं बताता हूं, वो करें कैश फ्लो पहले, वो करें start cash flow. Cash flow दस नंबर का है, इसकी भी सारी वीडियो डली है, सारी एडजस्टमेंट डली है। बुक्स कौन सा है, मैंने कहा बुक्स आपको लेना है सिंपली जे आर मोंगा। जो बुक्स लेना है ना आपको, वो लेना है जे आर मोंगा। मैं बुक का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा, आपके कॉलेज वगैरह में भी देखोगे यही लगा रखा है जे आर मोंगा, जिससे पढ़ रहे हैं वही तो मैं बताऊंगा। तो जे आर मोंगा इसके क्वेश्चन करिए। कुछ बच्चों का कहना है सर जे आर मोंगा आप बुक क्या लें, एक महीने के लिए बुक खरीद लें। भाई एक महीने के लिए बुक खरीदिए, अगर इसके अंदर बैक आ जाता है तो आपसे हजार रुपए ड्यू भरवा लेगा और बुक पांच सौ रुपए की है, तो फायदा देख लीजिए आप खुद किसमें है, ठीक है ना। तो ये करेंगे। कौन से बच्चे पहले ये नंबर वन पे चैप्टर चूज करेंगे, जिनका ट्वेल्थ में ये वाला पोर्शन स्ट्रांग नहीं था वो ये करेंगे। उसके बाद कुछ बच्चों ने ये कर लिया है जिनका ट्वेल्थ में स्ट्रांग था, जिसका नहीं था उन्होंने ये कर लिया है। जिनका ट्वेल्थ पार्ट स्ट्रांग था वो बीस नंबर का कर जाएंगे, जिनका ट्वेल्थ पार्ट स्ट्रांग नहीं था वो दस नंबर का कर पाए। कितने दिन लगना है सर? दिन भी तो कम लगेंगे इसमें, three days, only three days. तीन दिन में आप ये पार्ट सारा का सारा कर लोगे इजीली कवर, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप इन चीजों को। तो सर अगर शुरू से लें तो हमने ये करा और उसके बाद जिनका पार्ट ट्वेल्थ में स्ट्रांग था नंबर वन पे ये करेंगे, नंबर टू पे ये करेंगे, यानी तेरह दिन में हमारे तीस मार्क कंप्लीट, पास हो गए भाई तेरह दिन में। आप तीस दिन के लिए बोल रहे थे ना, मैंने तेरह दिन में आपको पास होने का इलाज बता दिया। सर ये बड़े बड़े चैप्टर क्यों नहीं बता रहे, मैं इसके पीछे लॉजिक भी बताऊंगा, रीजन भी बताऊंगा कैसे करना है। अब सर हमें पता चल गया हमारा पार्ट ट्वेल्थ में स्ट्रांग था, हमने ये कर लिया और ये कर लिया, जिनका स्ट्रांग नहीं था ये करा। अब इसके बाद कौन सा चैप्टर उठाएं सर? इसके बाद जो चैप्टर आपको उठाना है वो उठाना है ये चैप्टर, पंद्रह मार्क्स का है, फिफ्टीन मार्क्स का चैप्टर है। सर इस चैप्टर में से पंद्रह नंबर का आएगा, जिसका ट्वेल्थ में स्ट्रांग पार्ट था, जिसका नहीं था, जिसने करा नहीं करा, सबके लिए एक जैसा है। वही फाइनल अकाउंट है जो ग्यारहवीं में सीखा था, वही फाइनल अकाउंट है जो फर्स्ट ईयर में सीखा था, बस कंपनी का आ गया, फॉर्मेट चेंज है, एडजस्टमेंट वही है।
डेफिनेटली इसके अंदर पहला क्वेश्चन करा था ना, मैं अपनी बात करूं, फर्स्ट क्वेश्चन जब मैंने किया था ना, दो घंटे लगे थे, दो से ज्यादा तीन घंटे लग गए थे मेरे को, तो मेरा तो दिमाग खराब हो गया। जब बच्चों को मैं कराता हूँ ना ऑफलाइन वाले बैच में, तो पहला क्वेश्चन करा था तो तीन घंटे, एक क्वेश्चन तीन दिन क्लासेस में होता है। सर बोलते हैं क्या एक ही क्वेश्चन में लगता है कि पूरा पेपर निकल जाएगा। दूसरा कराया टाइम रिड्यूस। और यकीन करना जब ये चैप्टर करो ना तो मेरी बातों को ध्यान रखना, पांच क्वेश्चन कर लेना, भले ही पांच क्वेश्चन में आप बीस घंटे ले जाओ, पांच क्वेश्चन कर लेना, छठे क्वेश्चन में गारंटेड है कि आपका टाइम रिड्यूस हो जाएगा, आपको खुद लगेगा हो जाएगा। तो ये करना बहुत सिंपल चैप्टर है, बहुत सिंपल। इसके अंदर कई बार पी एंड एल भी आ जाता है, कई बार और नॉर्मल भी आता है। तो मैंने पूरा का पूरा क्लासेस करवाया हुआ है बच्चों, और मैंने आपको यूट्यूब पे डाला हुआ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, हर बच्चों का साल बचाइए, हेल्प करिए और सभी को बताइए आप। तो ये हमारा रहेगा फाइनल अकाउंट का। फाइनल अकाउंट कौन करेगा? जिसका ट्वेल्थ पाथ स्ट्रांग था, जिसका नहीं था, दोनों में से कोई भी कर सकता है। चलिए सर, हमारे एक दो तीन यूनिट का तो समाधान हो गया। अगर तीन यूनिट जो बच्चा कर लेता है उसके देख लीजिए मार्क्स कितने हो गए, तीस और पैंतालीस, फोर्टी फाइव मार्क्स, सेवेंटी फाइव मतलब के सिक्सटी परसेंट पार हो गया वो बच्चा। अब करते हैं इसकी बात सर, इसकी भी बात कर ली जाए, इसमें से क्या करना चाहिए। तो सर इसकी अगर मैं बात करूं तो इसमें क्या क्या करना चाहिए, ध्यान दीजिए। अमलगमेशन, रिकंस्ट्रक्शन, लिक्विडेशन, आप इसके ऊपर अटैक करिए। आपका इन दोनों चैप्टर में मैक्सिमम चांसेस है कि और में आएगा क्वेश्चन। सर हर क्वेश्चन में और में होगा, डेफिनेटली इन सभी क्वेश्चन के और में होगा, इसका क्वेश्चन इसी में होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि एक क्वेश्चन बीस नंबर का आएगा, हो सकता है एक क्वेश्चन दस के दो पांच पांच के दे दे इसके अंदर। दूसरी बात, इसका एक ही क्वेश्चन आएगा, इसके और में क्या आएगा, चॉइस में फाइनल अकाउंट, इसके चॉइस में कैश फ्लो। सर इसके चॉइस में क्योंकि तीन चैप्टर है इसी यूनिट में, तो एग्जामिनर करता है एमलगमेशन के चॉइस में दे देता है रिकंस्ट्रक्शन। रिकंस्ट्रक्शन तो इतना आसान है क्या बताऊं मैं, सिंपल है। तो पहले आप रिकंस्ट्रक्शन को कंप्लीट करिए। सर इसके टाइमिंग का थोड़ा सा मैं पीछे जा रहा हूं टाइमिंग में, इसको करने के लिए कितने दिन आप लो, पांच दिन। इसको करने के लिए कितने, तीन दिन हो ही गए, ये डेज है, है ना, ये डेज लिख रहा हूं, तो अभी तक मैं लास्ट में जोड़ के भी दिखाऊंगा। सर इसको करने के लिए कितने दिन लगेंगे, दो दिन। दो दिन से ज्यादा लग ही नहीं सकता सर, दो दिन से जो ज्यादा लगा रहा है बच्चा इस टाइम पे, पढ़ने वाली बात कर रहा हूं, वो टाइम वेस्ट कर रहा है, फटाफट हो जाएगा दो दिन में। लेकिन वही है बशर्ते पूरा प्लानिंग डेडिकेटेड दो दिन में खत्म करना है, कैसे नहीं होगा खत्म, तो दो दिन में ये। अब इसके बाद करते हैं, इसके बाद आपको हाथ लगाना है किस पे, एमलगमेशन पे, सेफर साइड अमलगमेशन पे। एमलगमेशन की क्लासेस डाल रहा हूं, कुछ बच्चे बोल रहे हैं कितने पार्ट है, थोड़ा लंबा चैप्टर है इसलिए मैंने बोला। कुछ बच्चे सोचेंगे पंद्रह नंबर में एक चैप्टर लेके बैठ जाते हैं, पता चला उनका कॉन्फिडेंस क्या हो गया, लो हो गया, क्योंकि थोड़े से इसके अंदर एडजस्टमेंट ज्यादा है। एमलगमेशन करेंगे, सारी वीडियो मैं डाल रहा हूँ और एप्लीकेशन पे लाइव क्लास में सभी बच्चों का हो रहा है। जितने बच्चे लाइव क्लास लेते हैं सभी बच्चों को मैं करूंगा कि लाइव क्लास लो, साथ के साथ निपटता जाएगा। आप सुबह सात बजे मैं लाइव क्लास लेता हूँ, थोड़ा आलस दिखाए, नहीं आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, रह जाएगा आपका।
ठीक है ना। लिक्विडेशन एक छोटा सा चैप्टर न्यू ऐड हुआ है सिलेबस में, इसे हम बाद में लेंगे, ठीक है। और ये मैं पूरा कराऊंगा और कोशिश करूंगा दो दिन में एग्जाम टाइम पे ही मैं पूरा करा दूं इसे। अब आ गया होल्डिंग सब्सिडरी। होल्डिंग सब्सिडरी एक बड़ा चैप्टर है, तो मैं अगर डेज में काउंट करूं दस दिन हो गए सर, दस दिन के बाद यहां पे आपने बताया सर पांच दिन, पंद्रह दिन, पंद्रह और तीन अठारह दिन, अठारह और दो बीस दिन, और इसमें आप लो चार दिन, बीस और चौबीस दिन, और इसमें लेंगे हम छह दिन। पूरे तीस दिन का मास्टर प्लान तैयार हो गया। और मैं गारंटी करता हूं मेरे साथ बने रहिए और चैनल पे सारी चीज़ें देखते रहिए, चाहे यूट्यूब का बच्चा हो, एप्लीकेशन का, नोटिफिकेशन को ध्यान से सुनिए आप। मैं अब मैंने क्या करा है, एक चीज़ और स्टार्ट करी है कि बच्चों को टाइम टू टाइम गाइड करना। कुछ बच्चे कैसे करें नहीं करें, मैक्सिमम बच्चे परेशान है सर तैयारी कहाँ से करें स्टार्ट। तो मैंने बताया जी आप सीए वाले बच्चे तो इसको पकड़ लें फटाफट से, खत्म करो जल्दी निपटाओ, और जिनका ट्वेल्थ में स्ट्रांग नहीं था कैश फ्लो करो, ये तो करोगे ही, और उसके बाद ये दोनों कर लो। तो सीए वाले बच्चे ये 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 कंटिन्यू में, इसके अंदर रिकंस्ट्रक्शन अमलगमेशन में धीरे धीरे करा रहा हूँ, अमलगमेशन के अंदर सारे एडजस्टमेंट कराऊंगा, और जब मैं कराऊंगा तो ऐसा नहीं है कि आपको नहीं आएगा, पूरा हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। उसके बाद लास्ट में आएंगे होल्डिंग सब्सिडरी करके जाएंगे। लास्ट में क्यों कर रहे हैं होल्डिंग सब्सिडरी, एडजस्टमेंट ज्यादा है, और एडजस्टमेंट ज्यादा होने की वजह से क्या होता है भूलने के चांसेस होते हैं, तो इसलिए लास्ट में करेंगे। एग्जाम में देखा और बहुत सिंपल क्वेश्चन आता है, हम कर देंगे उसको। ठीक है सर, ये सारी प्लानिंग तो बता दिया आपने कैसे करें ना करें, लेकिन आपकी वीडियो बड़ी सारी है। शेयर कैपिटल उठाया बीस वीडियो, बीस लेक्चर है सर, बिल्कुल सही है भाई, डिटेल में कराना पड़ेगा। सर एमेलगमेशन खत्म ही नहीं हो रहा, फाइनल अकाउंट खत्म ही नहीं हो रहा, कैश फ्लो खत्म ही नहीं हो रहा, डिबेंचर कराए जा रहे हो कराए जा रहे हो, आप बोल रहे हो सर दो दिन चार दिन कैसे होगा। उसका एक सॉल्यूशन मैंने निकाला है आप लोगों के लिए। सर सॉल्यूशन क्या है थर्टी डेज में, थर्टी डेज में फटाफट करने का सॉल्यूशन क्या है थर्टी डेज के अंदर? सर सॉल्यूशन एक जो मैंने सोचा है, जितने बच्चे मेरे एप्लीकेशन पे हैं, जितने बच्चे मेरे एप्लीकेशन पे पढ़ रहे हैं मुझसे, मैं यूट्यूब वाले बच्चों को ये नहीं बोल रहा कि मेरे से बाय करो, आप पढ़िए, आप यूट्यूब पे भी सारी चीजें कराई जा रही है, ऐसा नहीं है। जो ये मैं नोटिफ इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, एक मैं बता रहा हूं कि जो मैंने स्ट्रेटेजी तैयार किया है, मैंने एप्लीकेशन को इस तरीके से डिजाइन किया है फास्ट ट्रैक बैच के हिसाब से। फास्ट ट्रैक बैच में क्या है, मान लेते हैं शेयर कैपिटल में ट्वेंटी वीडियो है सर, सारी की सारी वीडियो काम की, मैं तो शुरू से कराऊंगा, मैं तो जीरो से कराने के, मेरी आदत ही है ऐसे पढ़ाने के, मैं बिल्कुल बेस से लेके चलता हूं। लेकिन आपको शेयर कैपिटल की एंट्री, जैसे मान लेते हैं स्टार्टिंग की एंट्री कि पहले एप्लीकेशन होता है, अलॉटमेंट होता है, फर्स्ट कॉल होता है, फाइनल कॉल होता है, ये सारी एंट्री मैंने दो क्लासेस में बताई है। फिर इसके बाद एरियर होता है, एडवांस होता है, ये बताया। तो भाई आपने अभी ट्वेल्थ में किया, आपका पार्ट स्ट्रांग है, तो बीस क्लासेस यानी बीस क्लासेस में से मैंने क्या करा, इन सभी क्लासेस में, जैसे क्लास नंबर वन है, टू है, थ्री है, इन सभी पे मैंने क्या करा पता है, स्टार बना दिया। लेकिन किस पे स्टार बनाया, जो चीज रेलेवेंट है। तो बीस क्लासेस है ना, बीस क्लासेस को वीडियो को काट के मैंने कर दिया आठ से नौ क्लासेस में कन्वर्ट कर दिया, टाइम बच गया।
उसके ऊपर मैंने क्या लगा दिया है, स्टार। जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उस पर डबल स्टार, जो कम इंपॉर्टेंट है उसके ऊपर सिंगल स्टार, और जिसके ऊपर नहीं लगाया आपके पास टाइम बचता है करिए उसको। मैंने ये करा है। दूसरा ऐसे ही मान लेते हैं बोनस शेयर। बोनस शेयर में मैंने पाँच क्लासेस डाला है, पाँच क्लासेस में से सिर्फ दो ही क्लास मुझे पता है कि ये कॉन्सेप्ट वाइज है, उसके ऊपर स्टार लगाया है। ऐसे ही मैं बात करता हूं फाइनल अकाउंट। फाइनल अकाउंट की बात करूं तो मैंने दस क्लासेस डाली हुई हैं। दस क्लासेस में से मुझे पता है कि बच्चे को स्टार्टिंग की दो क्लास और लास्ट की दो क्लासेस यानी चार क्लासेस भी दिखा दी जाए तो वो पूरा चैप्टर ग्रैब कर लेगा। तो सर इस तरीके से मैंने एप्लीकेशन पे, एप्लीकेशन का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। और अब तो मैंने आप लोगों के लिए ये भी करा है कि जितने भी क्लास नोट होते हैं सारे एप्लीकेशन में आते हैं। पहले देखो मेरे पास स्मार्ट बोर्ड नहीं था, आप देखोगे पुराने वीडियो। अब मैंने क्या करा, थोड़ा सा सोचा है कि भाई अब इसी के अंदर ग्रोथ करना है तो थोड़ा डिजिटल करने की कोशिश करा, और आप लोगों का सपोर्ट रहा तो डेफिनेटली सारे फीचर्स आपको मैं देने वाला हूँ, ठीक है। तो बच्चों पहली बात, तीस दिन है, तीस दिन बहुत ज़्यादा है और उसके हिसाब से प्रिपरेशन करिए। मैंने बता दिया एप्लीकेशन पे ये है। कुछ बच्चे अगर मन में डाउट है कि सर हम कितने का खरीदेंगे कोर्स कितने का, तो मैंने कोर्स ज़्यादा का रखा भी नहीं है। मैं कोर्स खरीदने के लिए नहीं बोल रहा, मैं कोर्स बेचने के लिए नहीं आया, मेरा मेन मुद्दा था ये। तो कुछ बच्चों के माइंड में डाउट हो सकता है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि चार सौ निन्यानवे रुपये का मैंने रखा हुआ है पूरा कोर्स। अब कुछ बच्चे कहते हैं कि सर इन केस हमारा माइंड चेंज हो जाए, बीमार हो जाए, तीस दिन कुछ हेक्टिंग है, आपकी वैलिडिटी जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं ना अनलिमिटेड कर दूंगा, चाहे आप अगले साल पेपर दे चाहे कभी भी दे, अनलिमिटेड व्यूज आपको आप वैलिडिटी मिलेगी, कोई एक्सपायरी नहीं होगी इसकी, ठीक है। इसके अंदर फीचर्स क्या क्या ऐड हो जाते हैं, देखो सारे क्लास नोट्स उसके मैं अपलोड कर देता हूँ, यूट्यूब पे कहाँ मैं अपलोड करूँगा। इसके बाद फिर उसके अंदर लाइव क्लासेस में चैट में doubt hand to hand sort out हो जाते हैं। यूट्यूब पे मैं लाइव क्लास नहीं जा सकता क्योंकि दो जगह नहीं जा सकता ना, एक ही जगह मैं जा पाऊंगा लाइव क्लास में, दो जगह जाना मेरे समझ में नहीं आया, वीडियो में लैगिंग वगैरह बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। तो चलिए बच्चों, होपफुली आपको हेल्प मिलेगा और आप अच्छे से पढ़ेंगे, डेडिकेटेड के साथ पढ़ेंगे, डेली पढ़ना स्टार्ट करें रेगुलर बेसिस से। वीडियो मैंने बना दिया है और मैं टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूंगा कि सर इतने करो, इतने इतने टॉपिक करो, इतने इतने चीज़ें करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो के साथ आऊँगा मैं, अगले चैप्टर में भी मैं करवाऊंगा। आप अपने दोस्तों से, और एक आप सभी का बहुत बहुत thank you, lots of thank you. हमारे यूट्यूब की दस हज़ार की फैमिली हो चुकी है, दस हज़ार प्लस हो चुके हैं। आप सभी ने बहुत सपोर्ट किया है और डेफिनेटली मैं जानता हूँ काफ़ी बच्चे देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं करेंगे, तो हम क्या करने वाले हैं, हम पूरा आग लगाने वाले हैं तीस दिन में, याद रखिएगा।